नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे भारत के एक और दुश्मन की, जिसे पाकिस्तान में अज्ञात हमलावरों ने मौत की नींद सुला दिया। आतंकियों के पनाहगाह के रूप में कुख्यात पाकिस्तान अब उनका ही कब्रगाह बनने की दिशा में लगातार आगे बढ़ता ही जा रहा है। लश्कर ए तैयबा के पूर्व कमांडर अकरम खान उर्फ अकरम गाजी को गुरुवार को Khyber Pakhtunkhawa के बाजौर में मोटरसाइकिल सवार अज्ञात बंदूकधारियों ने गोली मारकर ढेर कर दिया। लश्कर के केंद्रीय भर्ती सेल का अकरम गाजी एक प्रमुख सदस्य था। गाजी ने 2018 से 2020 तक लश्कर में भर्ती करने का कामकाज संभाला हुआ था। चरमपंथी विचारधारा के प्रति झुकाव रखने वाले लोगों की पहचान कर उन्हें लश्कर में भर्ती कराने में बहुत अहम किरदार गाजी ने निभाया था। आपको बता दें कि अकरम गाजी की गिनती लश्कर के टॉप कमांडर्स में होती थी। आतंकी गतिविधियों में एक बहुत लंबे समय से अकरम शामिल रहा था। भारत के खिलाफ जहरीले और भड़काऊ बयानबाजी के लिए गाजी की पाकिस्तान में एक अलग ही पहचान बन चुकी थी। ये पहला मौका नहीं है जब भारत विरोधी आतंकियों को पाकिस्तान में टारगेटेड किलिंग्स में मारा गया हो। एक हफ्ते के भीतर ही इन अज्ञात हमलावरों ने दो आतंकियों को निपटा दिया। पाकिस्तान में एक के बाद एक रहस्यमयी तरीके से हो रही हत्याओं से न केवल आतंकियों की नींद हराम हो गई है, बल्कि उनके आकाओं आईएसआई और पाक फौज के हाथों के तोते भी उड़ गए हैं। इन रहस्यमयी हत्याओं को लेकर डीप स्टेट पाकिस्तान ऐसे दिखा रहा है जैसे कोई बड़ी बात नहीं हो रही है और ये बताने में लगे हुए हैं कि हो सकता है कि आपसी टकराव और वर्चस्व बनाए रखने हेतु लश्कर में ये मारकाट हुई हो। पाकिस्तान में पिछले 20 महीनों में 19 आतंकियों को खल्लास कर दिया गया है। मालूम हो कि अकरम गाजी की हत्या के साथ ही पाकिस्तान में इसी साल मारे जाने वाले आतंकियों की संख्या 12 पर पहुंच गई है। धराशायी किए गए आतंकियों का संबंध जैश ए मोहम्मद, Lashkar -e-Toiba, लश्कर जब्बर, लश्कर झांगवी, Khalistan Commando Force और डी कंपनी से था। और हर हत्या में करीब करीब एक जैसा ही तरीका अपनाया गया है और हमलावरों के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाया है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई अभी तक खाली हाथ है। एक भी बंदूकधारी की न तो पहचान ही कर पा रही है और न ही गिरफ्तार। इस तरह से हो रही रहस्यमयी हत्याओं, हमलों और धार्मिक दंगों के पीछे भारतीय खुफिया एजेंसियों का हाथ है, ऐसा आरोप भी पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई लगाने से नहीं चूकती है। मारे गए इन आतंकियों में एक अहम नाम आईएसआई के एजेंट मुल्ला बाहौर उर्फ हुरमुस का था। हुरमुस के लिए बताया जाता है कि उसी ने ईरान से भारतीय नौसेना के पूर्व कमांडर कुलभूषण जाधव को अगवा कर लिया था और फिर आईएसआई के हवाले कर दिया था। कमांडर जाधव आज भी पाकिस्तानी जेल में बंद हैं। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।